Hello everyone, welcome to PanaceaAajKal। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सारे important current affairs of second week of July 2023। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी पहली न्यूज़ के साथ। सबसे पहले हमने बात करनी है इंडिया के फर्स्ट वैदिक थीम पार्क के बारे में, जिसे कि अनवेल किया गया है इन नोएडा। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने नोएडा के सेक्टर 78 में एक नए पार्क का इनॉग्रेशन किया है, जो पार्क सारा का सारा वैदिक लिटरेचर एंड वैदिक कल्चर पर बेस बनाया गया है। एक ऐसा पार्क जिसमें वैदिक कल्चर एंड वैदिक लिटरेचर को ध्यान में रखते हुए बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को शो किया गया है, जिसका नेम है वेद वन पार्क। अगर हम उस पुराने ज़माने की कुछ चीज़ों के बारे में बात करें तो यहाँ का जो मेन हाईलाइट है दैट इज़ यहाँ पर 50,000 प्लांट्स को इंस्टॉल किया गया है which are mention in Vedic literature, जिसमें कि जैसे कि बेनियन ट्री, कल्प वृक्ष एंड कोकोनट ट्रीज को ऐड किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वैदिक लिटरेचर के 4 सेक्शंस ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद एंड सामवेद, इन सब के डिफरेंट डिफरेंट पीसेस को शो किया जाता है with the help of laser shows, wall paintings and sculptures. Total budget अगर हम डिस्कस करें इसका तो अप्रॉक्स 27 करोड़ में ये पूरा का पूरा पार्क बन के रेडी हुआ है फॉर द विजिटर्स, जिसको कि 7 जोन्स यानी 7 सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, जिनके नाम भी वैदिक सेजेस के ऊपर रखे गए हैं, जैसे कि कश्यप, अगस्त, विश्वामित्र, वशिष्ठ, अत्रि, गौतम एंड भारद्वाज। यहीं पर अगर हम बात करें तो इसमें अलग-अलग तरह के सेक्शंस बनाए गए हैं, जैसे कि gym, amphitheatre as well as a Vedic knowledge centre, जहां पर वर्कशॉप्स एंड लेक्चर्स के माध्यम से लोगों को नॉलेज प्रोवाइड की जाती है। Moving on to next, next हमने बात करनी है इंडिया की फर्स्ट रीजनल एआई न्यूज़ एंकर के बारे में, जिसका नेम है लीसा। एआई न्यूज़ एंकर यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई हुई न्यूज़ एंकर, जो कि अलग-अलग लैंग्वेजेस में न्यूज़ रीड करके सुनाने वाली हैं। इनका नाम लीजा है, जो कि वर्क करेंगी for Odia based news channel for Odisha TV. Odisha TV के लिए काम करने वाली है। इनकी जो मेन एबिलिटी है ये बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में न्यूज़ सुनाने वाली हैं, जैसे कि ओडिया लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज या फिर अदर लैंग्वेजेस। यहीं पर अगर हम बात करें तो पहला एआई न्यूज़ एंकर जिसका नाम था सना, इसे लॉन्च किया गया था in March 2023 by India Today group. India Today group की तरफ से इन्हें लॉन्च किया गया था, जो कि आज तक न्यूज़ चैनल के लिए न्यूज़ रीड करती थी। Moving on to next, next हमने बात करनी है ओडिशा गवर्नमेंट के एक स्टेप के बारे में, जिन्होंने कोई लैंग्वेज को 8th schedule of Indian constitution में ऐड करने की डिमांड किया है और इसके प्रपोजल को एक्सेप्ट किया है। यहाँ पर 8th स्केड्यूल के बारे में डिस्कस करेंगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का 8th स्केड्यूल है क्या। ये एक ऐसा स्केड्यूल है जिसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की सारी की सारी ऑफिशियल लैंग्वेजेस को ऐड किया गया है, which also includes part 17 and articles 343 to 351। यहाँ से सारे आर्टिकल्स इस पर्टिकुलर सेक्शन के साथ डील करते हैं। जब इस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाकर तैयार किया गया था, इसमें टोटल 14 लैंग्वेजेस को ऐड किया गया था, लेकिन आफ्टर अमेंडमेंट्स जैसे कि twenty first amendment, ninety second amendment as well as seventy first amendment of Indian constitution के बाद अब प्रेजेंटली 22 लैंग्वेजेस ऐड हैं इन एट्थ शेड्यूल। और इन्हीं एट, इन्हीं 22 लैंग्वेजेस में से 6 लैंग्वेजेस ऐसी हैं जिसे कि क्लासिकल स्टेटस मिला हुआ है। जैसे कि इसमें अगर कुछ लैंग्वेजेस की बात करें, Tamil language, Kannada language and Telugu language ऐसी लैंग्वेजेस हैं जिन्हें क्लासिकल का स्टेटस मिला है। यहीं पर ओडिया गवर्नमेंट ने कहा है कि कोई लैंग्वेज को भी इसमें ऐड ऑन करना चाहिए। कोई language south eastern Dravidian language है जैसे कि ज़्यादातर कांधा कम्युनिटी के द्वारा बोला जाता है, और इस लैंग्वेज के एट्थ शेड्यूल में ऐड होने के बाद promotion as well as propagation of this language ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ज़्यादा अच्छे तरीके से किया जा सकता है by Odisha government. Moving on to next, next हमने बात करनी है कुछ रीसेंट अपॉइंटमेंट्स के बारे में, जिसमें सबसे पहला नाम है हमारे पास एस के सिंह का, जिन्हें कि अपॉइंट किया गया है as a chairperson of N G T. N G T की फुल फॉर्म होती है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। अगला नाम है पी वासुदेवन का, जिसे आरबीआई ने अपॉइंट किया है as a new executive director. Next name है कृष्णा मिश्रा, जिन्हें कि अपॉइंट किया गया है as a new CEO, CEO यानी कि chief executive officer of FPSB, जिसकी फुल फॉर्म होती है financial planning standards board. Next name है हमारे पास के राजा रमन का, जिसे कि अपॉइंट किया गया है as a new chairperson of IFSCA, जिसकी फुल फॉर्म होती है international financial services centres authority. Next हमने बात करनी है अभिजीत चक्रवर्ती के बारे में, जिसे एसबीआई ने अपॉइंट किया है as a new CEO of SBI card. अगला नाम है संजीव पुरी का, जिसे कि अपॉइंट किया गया है as a new chairperson and managing director of ITC. अगला नेम है हमारे पास प्रीति का, जिन्हें जो कि बन गई है फर्स्ट डायरेक्टर ऑफ आईआईटी, यानी आईआईटी की पहली फीमेल डायरेक्टर बन गई हैं प्रीति, जो कि आईआईटी झांसीबार में सर्व करने वाली हैं। नेक्स्ट हमने बात करनी है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दो नए जजेस को अपॉइंट किया गया है, जिसमें से एक नाम है तेलंगाना के चीफ जस्टिस उज्जवल भुयान का और दूसरा नाम है केरला के chief justice S Venkat Narayan Bhatti का। Moving on to next, next हमने बात करनी है सेल्वेक्स एक्सरसाइज के बारे में, जिसका सेवन्थ एडिशन अभी अभी कंडक्ट करवाया गया है इन कोची। ये जो पर्टिकुलर एक्सरसाइज है इसकी फुल फॉर्म के बारे में बात करेंगे। सेल्वेक्स की फुल फॉर्म होती है salvage and explosive ऑर्डिनेंस डिस्पोजल EOD exercise जो कि कंडक्ट की जाती है between the Indian Navy as well as US Navy, United State Navies के साथ इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करवाया जाता है। इसका फर्स्ट एडिशन करवाया गया था इन ईयर 2005 और अब 2023 में इसके सेवन्थ एडिशन को रखा गया इन कोची। यहीं पर अगर हम इंडियन नेवी की तरफ से बात करें तो यहाँ पर इंडियन नेवी की तरफ से पार्टिसिपेट किया गया है बाय आईएनएस निरीक्षक एंड यूएस की तरफ से पार्टिसिपेट किया यूएसएनएस सेल्वर ने। Moving on to next, next हमने बात करनी है फर्स्ट ट्रांसजेंडर मिस नीदरलैंड के बारे में। मिस नीदरलैंड इस पर्टिकुलर टाइटल को लेने वाली फर्स्ट ट्रांसजेंडर वुमेन बन गई हैं रिकी कॉले। रिकी कॉले ये पर्सनालिटी हैं जिन्हें पहली बार trans first transgender Miss Universe Netherland होने का टाइटल मिला है इन द ईयर 2023। इससे पहले मिस नीदरलैंड का टाइटल था ओना मूडी के पास, जिनसे ये टाइटल अब रिकी कॉले ने ले लिया है। रिकी कॉले इससे पहले भी काफ़ी लंबे समय से मॉडलिंग कर रही हैं। इससे पहले उन्होंने पार्टिसिपेट किया था in Holland's next top model 2013 में और अब ये बन गई हैं Miss Universe of Netherland. Next ये बात करें अगर ओवरऑल वर्ल्ड में कैटेगरी में हम बात करें तो पूरे वर्ल्ड में ये बनी है second transgender person to achieve any title. इससे पहले जो ट्रांसजेंडर पर्सन है जिन्हें मिस यूनिवर्स होने का टाइटल मिला था उनका नाम है Angelina Ponce of Spain. Spain की तरफ से एंजेलिना पॉन्स है फर्स्ट पर्सन और ये है second person in all over the world. Moving on to next, next हमने बात करनी है लोकमान्य तिलक अवार्ड 2023 के बारे में। इस बार 2023 में लोकमान्य तिलक अवार्ड की अनाउंसमेंट की गई है that it will be given to Prime Minister Narendra Modi. Narendra Modi को ये अवार्ड दिया जाएगा on first August 2023 in Pune. Pune में इसकी सेरेमनी को हेल्ड किया जाएगा। ये जो अवार्ड है वो प्रेजेंट किसके द्वारा किया जाता है, तो ये अवार्ड देने वाली अथॉरिटी का नाम है तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट, जिसे कि हिंद स्वराज संघ भी कहा जाता है। ये जो अवार्ड है वो हर साल एनुअली प्रेजेंट किया जाता है on death anniversary of Lokmanya Tilak और इस बार फर्स्ट अगस्त को ये अवार्ड दिया जाएगा to prime minister Narendra Modi. इसके अलावा और भी बहुत सारी पर्सनालिटीज़ को ये अवार्ड मिल चुका है, जिसमें जो मेन मेन नेम्स इंक्लूडेड हैं जैसे कि इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, शरद पवार, सीरस पूनावाला एंड मनमोहन सिंह। उसके बाद अब ये अवार्ड दिया जा रहा है to Prime Minister Narendra Modi for the year 2023। Moving on to next, next हमने बात करनी है ICC player of the month for June के बारे में। आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल हर महीने player of the month declare करती है। तो इस बार जून 2023 के लिए मेल्स कैटेगरी में जो नाम सामने आया है इनका नाम है वानिंदु हसरंगा, जो कि श्रीलंकन स्पिनर है।
जो सेकंड नेम है हमारे पास in females category that is Ashleigh Gardner, जो कि ऑस्ट्रेलिया वुमेन टीम से खेलती हैं एंड एक ऑलराउंडर हैं। तो ये दो वो पर्सनालिटीज़ हैं जिन्हें इस बार player of the month June का टाइटल मिला है। यहीं पर हसरंगा के बारे में हम बात करें तो इन्होंने बहुत ही अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया अपनी टीम को, जिसकी वजह से श्रीलंकन टीम सेलेक्ट हो पाई for 2023 ODI World Cup which is starting in September. And यहीं पर एशले गार्डनर के बारे में बात करें तो ये बन गई हैं first player to win player of the month awards 3 time, 3 bar player of the month title को लेने वाली ये फर्स्ट प्लेयर बन गई हैं Ashleigh Gardner. Moving on to next, next हमने बात करनी है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को दिया गया है फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड, फ्रांस का highest civilian award as well as military honour, जिसका नाम है Grand Cross of the Legion of Honour, ये दिया गया है to prime minister Narendra Modi. इसी के साथ साथ फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड लेने वाले पहले इंडियन प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं नरेंद्र मोदी, जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जो अवार्ड है वो फ्रांस के प्रेसिडेंट जिसका नाम है इमैनुअल मैक्रॉन, उनके द्वारा दिया गया है नरेंद्र मोदी को। यहीं पर जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को इनवाइट किया गया था ऑन फ्रांस बेस्टाइल डे, जिसका सेलिब्रेशन हुआ था ऑन 14 जुलाई, 14 जुलाई के इस सेलिब्रेशन में मोदी को as a chief guest, chief honour invite किया गया था और उसी पर्टिकुलर visit के दौरान उन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है by French government. Moving on to next, next हमने बात करनी है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 के बारे में, जिसमें ये बताया जाता है कि कौन सी कंट्री के पास सबसे ज़्यादा पावरफुल मिलिट्री अवेलेबल है और इस पर्टिकुलर रैंकिंग में इस बार टॉप किया है यूएस ने। सेकेंड पोजीशन एक्वायर की गई है बाय रशिया, थर्ड नंबर पे है चाइना, फोर्थ नंबर पे जो पावरफुल मिलिट्री है वो है इंडिया के पास, फिफ्थ पोजीशन है फ्रांस की एंड सिक्स पोजीशन ली है यूके ने। ये पर्टिकुलर रैंकिंग 2023 की हमारे सामने है। ये रैंकिंग प्रोवाइड की जाती है बाय ग्लोबल फायर पावर। यहीं पर अगर वीकेस्ट नेशंस के बारे में बात करें, यानी ऐसे नेशन जिनकी मिलिट्री स्ट्रांग नहीं है, उसमें जो हमारे पास नेम है that is Bhutan and Iceland. अगर 2022 के इस डाटा के साथ इसका कंपैरिजन किया जाए तो 2022 और 2023 की जो पहली चार पोजीशंस हैं वो बिल्कुल सेम हैं। 2022 में भी फर्स्ट फोर पोजीशंस यूएस, रशिया, चाइना एंड इंडिया ने एक्वायर की थी एंड 2023 में भी यही फोर कंट्रीज टॉप फोर पोजीशंस पर हैं। यही अगर बात करें तो पाकिस्तान ने इस पर्टिकुलर लिस्ट में अपना नाम ऐड कर लिया है, टॉप 10 पोजीशन में एंटर हो चुका है Pakistan and Pakistan is acquiring seventh place. यहीं पर फ्रांस के पास है। Moving on to next news, next हमने बात करनी है ग्रेवियंस रिड्रेसल इंडेक्स के बारे में। एक ऐसा इंडेक्स जो शो करता है कि कौन सी स्टेट अपने आने वाले ग्रेवियंसेस को कम से कम टाइम में और एक एफिशिएंट मैनर में रिजॉल्व करती है और कस्टमर सेटिस्फैक्शन के मामले में सबसे आगे है। तो इस पर्टिकुलर इंडेक्स में टॉप किया है सिक्किम ने एज वेल एज उत्तर प्रदेश ने। अलग अलग कैटेगरीज में अलग अलग रैंकिंग प्रोवाइड की जाती है। वहीं पर अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की कैटेगरी में, वहां पर फर्स्ट पोजीशन एक्वायर की है सिक्किम ने, सेकंड पोजीशन ली गई है by Assam and third position acquire की है अरुणाचल प्रदेश ने। सिक्किम ने इस बार टोटल जो परसेंटेज एक्वायर किया है ऑफ रिजॉल्विंग पब्लिक्स मैटर वो है 66.70%। एवरेज 173 केसेस को सॉल्व किया गया है in time duration of 43 days. 43 days के अंदर अप्रॉक्स 173 केसेस सॉल्व किए हैं। यहीं पर अगर यूनियन टेरिटरीज की कैटेगरी की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाली यूनियन टेरिटरी का नाम है लक्षद्वीप, सेकंड नंबर पे है अंडमान एंड थर्ड नंबर पे है लद्दाख। अगर हम बिगर स्टेट्स की कैटेगरी में बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाली स्टेट है Uttar Pradesh with total percentage of 63.90%। Second number पे है Jharkhand and third position acquire की गई है by Madhya Pradesh. Moving on to next, next हमने बात करनी है इंडिया की प्राउड मूवमेंट चंद्रयान 3 के बारे में। चंद्रयान 3 जिसे कि लॉन्च किया गया है ऑन 14 जुलाई, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चंद्रयान 2 के बारे में सब लोग जानते हैं कि चंद्रयान 2 सक्सेस नहीं ले पाया था because of some technical issues. अब उसी सारी की सारी डिफेक्ट्स को ठीक करते हुए चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया है ऑन 14 जुलाई। ये इंडिया का तीसरा लूनर मिशन है जिसे कि सक्सेसफुली लॉन्च किया गया from Satish Dhawan space centre in Sriharikota. यहीं पर अगर हम बात करें तो इसे लॉन्च किया गया है with the help of L V M three. इस पूरे स्पेसक्राफ्ट का अप्रॉक्स वेट है 3900 केजी, जिसमें लैंडर एंड रोवर ये दोनों ही इंक्लूडेड हैं। इसे लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा। अगर हम इसरो के कुछ स्टैटिक पॉइंट्स के बारे में बात करें तो इसरो एस्टैब्लिश किया गया था 15 अगस्त 1969 को। हेडक्वार्टर्स हैं इसके बेंगलुरु कर्नाटका में। फर्स्ट फाउंडर या फिर फर्स्ट चेयरपर्सन का नाम था Vikram Sarabhai and tenth chairperson जो इस समय के प्रेजेंट चेयरपर्सन है इसरो के, इनका नाम है S Somanath. Moving on to next, next हमने बात करनी है इंडिया के third G twenty culture group meeting के बारे में, जिसे कि रखा गया था इन हम्पी। हम्पी में जी ट्वेंटी की कल्चरल ग्रुप मीटिंग को रखा गया था, जिसे कि अब कंक्लूड कर लिया गया है। Hampi is a place in Karnataka, जिसे अटेंड किया गया था by different delegates of G twenty member. इस पर्टिकुलर मीटिंग के दौरान 4 प्रायोरिटी एरियाज के बारे में बात की गई थी और अगर हम इसकी थीम के बारे में डिस्कस करें तो इसकी थीम है harnessing living heritage for a sustainable future. Moving on to next, next हमने बात करनी है थर्ड वर्ल्ड हिंदू कॉन्फ्रेंस के बारे में, जिसे कि ऑर्गेनाइज किया जाएगा in Bangkok for the year 2023। 2023 में वर्ल्ड हिंदू कांग्रेस को ऑर्गेनाइज करने वाला है बैंकॉक। इसका जो होस्ट रहेगा वो रहेगा बैंकॉक थाईलैंड। इसके लिए जो डेट्स डिसाइड हुए हैं दैट इज़ 24 नवंबर टू 26 नवंबर, यानी नवंबर मंथ में इस कांग्रेस को रखा जाएगा। इस कॉन्फ्रेंस में पूरे वर्ल्ड से अलग-अलग लोग पार्टिसिपेट करते हैं। अप्रॉक्स 60 कंट्रीज़ के डेलीगेट्स इस पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बनते हैं। तीन दिन के तक चलने वाली ये कॉन्फ्रेंस है जिसे कि हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है बाय वर्ल्ड हिंदू फाउंडेशन, और इस बार 2023 में इसे हेल्ड किया जा रहा है इन बैंकॉक थाईलैंड। यहीं पर अगर हम इसके थीम के बारे में बात करें तो इसका थीम है जयसा अयातनम धर्मा, जिसका मीनिंग होता है dharma the adobe of victory. Next हमने बात करनी है कुछ इंपॉर्टेंट डेज के बारे में, जहां पे सबसे पहले हम बात करेंगे 11 जुलाई। 11 जुलाई को हम सेलिब्रेट करते हैं as a world population day, और इस बार 2023 में जो इसका थीम रहा that is unleashing the power of gender equality. Next हमने बात करनी है 12 जुलाई, जिसे कि हर साल मनाया जाता है as a world Malala day. Malala that is Malala Yousafzai, जिसे कि नोबेल प्राइज़ मिला था इन द ईयर 2014, और 2014 में नोबेल प्राइज़ लेकर ये बन गई थी youngest recipient of Nobel prize, जिसे कि कहा जाता है कि मलाला यूसुफी ने बहुत ज़्यादा वर्क किया है for girls education as well as child's education, और इस पर्टिकुलर फील्ड के लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ से भी सम्मानित किया गया था इन पीस कैटेगरी। और वहीं से मलाला यूसुफी को डेडिकेट करते हुए हम इस दिन को मनाते हैं that is 12 July world Malala day. तो ये थे सारे important current affairs of second week of July. I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा please like this video, subscribe to our channel. हम मिलेंगे आपसे ऐसे ही इंपॉर्टेंट Current Affairs के साथ इन नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए थैंक यू।
Panacea Tutor लाया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म जहां पर अलग-अलग कोर्सेज जैसे कि IAS, PCS, UGC NET, SSC और बैंकिंग एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्ध है। Comprehensive coverage of all the subjects through quality video lectures,
है एप्टीट्यूड का topic that is blood relation, uncle's only daughter.
He took the throne. तो जो थ्रोन पे एम्परर बैठते थे वो अपने साथ ले गए। Kohinoor diamond, the world famous Kohinoor diamond, वो भी मुगल ट्रेजरी से ले गए।
फिर आया इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म, यानी कि चाहे हमारे आपसे झगड़ा भी है तो भी हम आपसे व्यापार कर रहे हैं। जैसे चाइना है, हमारा झगड़ा होते हुए भी हम उससे व्यापार कर रहे हैं।
PDF notes और उनसे जुड़े हुए रेलेवेंट एमसीक्यूज, साथ ही साथ comprehensive mock tests. So join Panacea Tutor for your successful and bright future.